राधे राधे, जय श्री कृष्णा। प्रिय मित्रों, आप सभी को शरद पूर्णिमा की ढेरों शुभकामनाएं। आइए आज हम शरद पूर्णिमा की प्रमुख कथा का श्रवण करते हैं। शरद पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अपनी सोलह कलाओं के साथ चमकता है। जो कोई भी मनुष्य पूर्णिमा का व्रत शुरू करना चाहे वह आज के दिन से शुरू कर सकता है। कार्तिक स्नान भी आज ही से शुरू होते हैं। शरद पूर्णिमा की रात्रि को कृष्ण भगवान ने रास रचाया था। आश्विन शुक्ल पूर्णिमा को शरद पूर्णिमा कहा जाता है। धर्म शास्त्रों के अनुसार इस दिन कोजाग्रत व्रत भी किया जाता है। इसी को कौमुदी व्रत भी कहते हैं। भगवान कृष्ण ने जगत की भलाई के लिए इसे रासोत्सव का दिन निर्धारित किया था, क्योंकि कहा जाता है कि आज की रात्रि को चंद्रमा की किरणों से अमृत बरसता है। आज के दिन चंद्रमा अपनी सोलह कलाओं के साथ चमकता है। आज के दिन मंदिरों में विशेष पूजा की जाती है। भगवान को नैवेद्य में खीर बनाकर के भोग लगाया जाता है। चांदनी में भगवान को विराजमान कराया जाता है और उन्हें श्वेत वस्त्र धारण कराए जाते हैं। शरद पूर्णिमा के दिन से ही कार्तिक स्नान भी प्रारंभ हो जाता है। माताएं अपनी संतान की मंगल कामना के लिए शरद पूर्णिमा का व्रत रखती है, देवी देवताओं का पूजन करती है। शरद पूर्णिमा के दिन चंद्रमा पृथ्वी के बहुत पास आ जाता है, इसीलिए अमृत प्राप्ति करने की इच्छा से शरद पूर्णिमा की रात्रि को खीर बना करके छत पर सफेद कपड़े या फिर छलनी से ढककर रखा जाता है। कहते हैं कि आज के दिन चंद्रमा की रोशनी में एक सौ एक बार सुई में धागा पिरोया जाता है तो आंखों की रोशनी बढ़ जाती है। शरद पूर्णिमा की रात्रि में खीर बनाकर के छत पर रखा जाता है। इसे सफेद कपड़े और छलनी से ढककर रखा जाता है। दूसरे दिन भगवान को भोग लगा करके इस प्रसाद को सभी में बांटा जाता है। यदि कोई शरद पूर्णिमा का व्रत रखता है तो वह तेरह पूनम होने के बाद इसका उद्यापन कर देते हैं। उद्यापन में एक चांदी के कटोरे में मेवा भरकर रोली चावल से पूजा करके दक्षिणा के रूप में रखकर सासू जी या फिर ननद को पांव छूकर दिया जाता है। यदि कोई चूंदड़ पूनम या फिर चूड़ा पूनम का व्रत का नियम ले तो वह भी आज के दिन से ही लिया जाता है। चूंदड़ पूनम में तेरह चूंदड़ी की साड़ी और चूड़ा पूनम में तेरह चूड़े लगते हैं। ये हर बार व्रत करने के बाद एक चुंदड़ी की साड़ी और एक चूड़ा सुहागन स्त्री को दिया जाता है। सबसे पहले सास और ननद को दें, उसके बाद आप किसी भी सुहागिन महिला को ये दे सकते हैं। इस तरह तेरह साल तक यह व्रत किया जाता है और इसका उद्यापन तेरह साल के बाद किया जाता है। यदि कोई चूंदड़ पूनम या चूड़ा पूनम का नियम लेता है तो तेरह पूनम करने के बाद इसका उद्यापन कर देना चाहिए। उद्यापन में तेरह सुहागिन महिलाओं को भोजन कराकर उन्हें सुहाग का सामान देवें। आइए अब हम शरद पूर्णिमा की प्रमुख कथा का श्रवण करते हैं। एक बार एक गांव में एक साहूकार दंपति अपनी दो बेटियों के साथ रहते थे। जब उनकी दोनों बेटियां समझदार हुई तो साहूकार दंपति ने अपनी दोनों बेटियों से भी शरद पूर्णिमा का व्रत रखवाया। तब हमेशा की तरह उन्होंने संध्या के समय खीर बनाई, जिसमें उन्होंने काजू, बादाम, दाख, मावा, मिश्री खूब सारा डाला। साहूकार दंपति ने उस खीर को शरद पूर्णिमा की चांद की रोशनी में छत पर एक सफेद कपड़े से ढककर रख दिया, ताकि उस खीर पर चंद्रमा की सोलह कलाओं का अमृत बरस जाए और वह खीर प्रसाद बन जाए। उस खीर को सुबह ठाकुर जी को भोग लगाया जाए और बाद में सबको वितरित किया जाए। उस दिन भी साहूकार दंपति ने ऐसा ही किया। उस दिन साहूकार दंपति का और उनकी दोनों बेटियों का शरद पूर्णिमा का व्रत था। संध्या के समय साहूकार दंपति ने अपनी दोनों बेटियों के साथ भोजन खाकर व्रत खोल लिया और रात्रि में वे सो गए। लेकिन छोटी बेटी को नींद नहीं आ रही थी। जब उसने देखा कि उसके माँ बाबा और बड़ी बहन सो चुके हैं तो वह चुपचाप उठी, छत पर गई और उसने एक कटोरी खीर भरकर खा ली। उसके बाद वह सो गई। इस तरह ऐसा करने से उसका शरद पूर्णिमा का व्रत खंडित हो गया। यह बात उसने किसी को नहीं बताई। जब दोनों बेटियां विवाह लायक हुई तो इसे संयोग ही कहें कि दोनों बेटियों का एक ही दिन एक ही गांव में विवाह हो गया। विवाह के बाद बड़ी बहन व छोटी बहन के दोनों के एक एक पुत्र हुआ, लेकिन छोटी बहन का पुत्र पैदा होते ही सात दिन के अंदर मर गया। इस तरह दोनों बेटियों के साथ साथ पुत्र हुए, लेकिन छोटी बहन का पुत्र पैदा होने के सात दिन के भीतर ही मर गया। इस तरह बड़ी बहन के सात पुत्र हुए। वे सभी स्वस्थ, निरोगी और दीर्घायु पैदा हुए। तब छोटी बहन और उसके पति ने पंडित जी से इसका कारण पूछा। तब पंडित जी ने कहा कि आपकी पत्नी ने शादी से पहले शरद पूर्णिमा का व्रत किया था, लेकिन उनसे यह व्रत अधूरा हुआ, उनसे वह व्रत खंडित हो गया। उसी पाप दोष के कारण इनके पुत्र होते हैं, वे होते ही मर जाते हैं। तब छोटी बहन और उसके पति ने पाप दोष से छूटने का उपाय पूछा। तो पंडित जी ने कहा कि अगर आपकी पत्नी शरद पूर्णिमा का व्रत पूरे विधि विधान से करे तो इन्हें स्वस्थ और दीर्घायु पुत्र अवश्य होगा। उसके बाद जब शरद पूर्णिमा का दिन आया तो छोटी बहन ने पूरे विधि विधान से शरद पूर्णिमा का व्रत किया। उसके करने के कुछ महीनों के बाद ही वह गर्भवती हो गई। नवे महीने में उसे फिर से एक पुत्र पैदा हुआ, लेकिन वह भी सातवें दिन मर गया।
इससे छोटी बहन बहुत दुखी हुई। वह अपने मरे हुए बच्चे को पलंग पर लिटाकर चद्दर उड़ाकर अपनी बड़ी बहन को बुलाने उसके घर गई और बोली कि जीजी जीजी चलो, मेरा बेटा बीमार है। बड़ी बहन छोटी बहन के घर उसके बच्चे को देखने आई। तब छोटी बहन ने अपने मरे हुए पुत्र को अपनी बड़ी बहन की गोद में दिया और खुद चाय बनाने के लिए भीतर रसोई में चली गई। बड़ी बहन ने बड़े ही प्यार से अपनी छोटी बहन के बच्चे के सिर पर हाथ फेरा तो उसके पूर्णिमा व्रत के पुण्य प्रताप से बच्चा जीवित हो गया और रोने लगा। बच्चे का रोना सुनकर छोटी बहन रसोई में से आई और अपनी बड़ी बहन के चरणों में गिरकर माफी मांगने लगी और बोली कि बहन, मेरा पुत्र तो सुबह ही मर गया था, यह तो तेरे शरद पूर्णिमा के व्रत के पुण्य प्रताप से तेरा हाथ लगने से जीवित हुआ है। उसके बाद छोटी बहन और उसके पति ने पूरी नगरी में यह ढिंडोरा पिटवा दिया कि सभी को शरद पूर्णिमा का व्रत पूरा नियम से करना चाहिए, व्रत को बीच में खंडित नहीं करना चाहिए। इस व्रत को करने से स्वस्थ दीर्घायु संतान सुख की प्राप्ति होती है। बोलिए विष्णु भगवान की जय। आइए श्री सत्यनारायण भगवान की व्रत कथा सुनते हैं। एक समय नैमिषारण्य तीर्थ में शौनकादि अट्ठासी हजार ऋषि मुनियों ने श्री सूत जी से पूछा कि हे प्रभु, इस कलयुग में वेद विद्या रहित मनुष्यों को प्रभु भक्ति किस प्रकार मिलेगी तथा उनका उद्धार कैसे होगा। इसलिए हे मुनिश्रेष्ठ, कोई ऐसा तप कहिए जिससे थोड़े समय में पुण्य प्राप्त होवे और मनवांछित फल मिले। वह कथा सुनने की हमारी इच्छा है। सर्वशास्त्र ज्ञाता श्री सूत जी बोले कि हे वैष्णवों में पूज्य, आप सब ने प्राणियों के हित की बात पूछी है। अब मैं उस व्रत को आप लोगों से कहूँगा जिस व्रत को नारद मुनि ने लक्ष्मी नारायण भगवान से पूछा था और लक्ष्मीपति ने मुनि से नारद से कहा था, तो तुम ध्यान से सुनो। एक समय योगी राज नारद जी दूसरों के हित की इच्छा से अनेक लोकों में घूमते हुए मृत्यु लोक में पहुंचे। वहां अनेक योनियों में जन्मे हुए सभी मनुष्यों को अपने कर्मों के द्वारा दुखों से पीड़ित देखकर सोचा कि किस यत्न के करने से इन प्राणियों के दुखों का नाश हो सकेगा। ऐसा मन में सोचकर वे विष्णु लोक में गए, जहां श्वेत वर्ण चार भुजाओं वाले देवों के ईश नारायण को देखकर, जिनके हाथों में शंख, चक्र, गदा और पद्म थे, वरमाला पहने हुए थे, नारद मुनि स्तुति करने लगे और बोले कि हे ईश्वर, आप अत्यंत शक्ति से संपन्न हैं, मन तथा वाणी भी आपको नहीं पा सकती। आपका आदि मध्य अंत नहीं है। निर्गुण स्वरूप सृष्टि के आधिभूति व भक्तों के दुखों को नष्ट करने वाले हैं।
आपको मेरा नमस्कार है। नारद जी से इस प्रकार की स्तुति सुनकर विष्णु भगवान नारद मुनि से बोले कि हे देव ऋषि, आपके मन में क्या है? आपका किस काम के लिए यहाँ बैकुंठ में आगमन हुआ है? निसंकोच होकर कहो। तब नारद मुनि बोले कि हे प्रभु, मृत्यु लोक में सभी मनुष्य अपने अपने दुखों से दुखी हैं, अपने अपने कर्मों का दुख भोग रहे हैं। हे नाथ, अगर आप मुझ पर दया रखते हैं तो बताइए कि उन मनुष्य के सभी दुख थोड़े से ही प्रयत्न से कैसे दूर हो सकते हैं। तब विष्णु भगवान बोले कि हे नारद, मनुष्य की भलाई के लिए तुमने बहुत अच्छा प्रश्न किया है। जिस काम के करने से मनुष्य मोह से छूट जाता है, आज मैं तुमसे कहता हूँ, तुम ध्यान से सुनो। बहुत पुण्यों को देने वाला स्वर्ग और मृत्यु लोक दोनों में दुर्लभ एक उत्तम व्रत है। आज मैं प्रेम वश होकर तुमसे कहता हूँ, भगवान सत्यनारायण का यह व्रत जो मनुष्य पूरे विधि विधान से करेगा, वह आयु पर्यंत सुखों को भोग कर मरने के बाद मोक्ष को ही प्राप्त करेगा। भगवान के वचन सुनकर नारद मुनि बोले कि हे प्रभु, इस व्रत का फल क्या है, क्या विधान है, किसने यह व्रत किया, किस दिन यह व्रत करना चाहिए, कृपा करके आप हमें विस्तार से बताइए। तब विष्णु भगवान बोले कि हे नारद, दुख शोक आदि को दूर करने वाला, धन धान्य को बढ़ाने वाला, सौभाग्य और संतान को देने वाला यह व्रत सभी स्थानों पर विजयी कराने वाला है। भक्ति और श्रद्धा के साथ पूर्णिमा के दिन मनुष्य को श्री सत्यनारायण भगवान की शाम के समय ब्राह्मणों और बंधुओं के साथ धर्म परायण होकर पूजा करे, कथा सुने, भक्ति भाव से नैवेद्य केले का फल, घी, दूध और गेहूं का चूर्ण सवाया लेवे। गेहूं के अभाव में साठी का चूर्ण, शक्कर और गुड़ भी ले सकता है। सभी पदार्थ भगवान के अर्पण कर देवे और बंधु बांधवों सहित कथा सुने और शाम को ब्राह्मणों को भोजन कराने के बाद संव्रत खोले। नृत्य गीत आदि का आचरण करके रात्रि जागरण में समय बितावे। इस तरह से व्रत करने पर मनुष्य की सभी इच्छाएं पूरी होती है। विशेषकर कलयुग में भूमि पर यही मोक्ष का सरल उपाय है। दूसरा अध्याय। बोलिए श्री सत्यनारायण भगवान की जय। सूत जी बोले कि हे ऋषियों, जिसने पहले समय में इस व्रत को किया, मैं उसका इतिहास कहता हूँ, आप ध्यान से सुनो। सुंदर काशीपुरी नगरी में एक अत्यंत ही गरीब ब्राह्मण रहता था। वह भूख और प्यास से बेचैन हुआ नित्य पृथ्वी पर घूमा करता था। ब्राह्मणों से प्रेम करने वाले भगवान ने ब्राह्मण को दुखी देखा तो बूढ़े ब्राह्मण का रूप धारण करके उसके पास गए और पूछने लगे कि हे विप्र, नित्य दुखी पृथ्वी पर क्यों घूमा करता है? हे श्रेष्ठ ब्राह्मण, यह सब मुझसे कहो, मैं सुनना चाहता हूँ। तब वह गरीब ब्राह्मण भगवान से बोला कि मैं बड़ा ही निर्धन ब्राह्मण हूँ, भिक्षा के लिए पृथ्वी पर इधर उधर घूमा करता हूँ।
हे ईश्वर, यदि आप इसका कोई उपाय जानते हैं तो कृपा करके बताइए। वृद्ध ब्राह्मण वेश में भगवान बोले कि हे ब्राह्मण, सत्यनारायण भगवान का व्रत मनवांछित फल को देने वाला है, इसलिए हे ब्राह्मण तू उनका पूजन कर, जिसके करने से मनुष्य सभी दुखों से छूट जाता है। ब्राह्मण को व्रत का सारा विधान बतलाकर बूढ़े ब्राह्मण का रूप धारण करने वाले सत्यनारायण भगवान अंतर्ध्यान हो गए। जिस व्रत को वृद्ध ब्राह्मण ने बताया मैं उसको करूंगा, यह निश्चय करने पर उसे रात को नींद भी नहीं आई। वह सुबह उठा और सत्यनारायण व्रत का निश्चय करके भिक्षा के लिए चल पड़ा। उस दिन उसको भिक्षा में बहुत सा धन मिला, जिससे बंधु बांधवों के साथ उसने सत्यनारायण भगवान का व्रत किया। इसके करने से वह ब्राह्मण सभी दुखों से छूटकर अनेक प्रकार की संपत्तियों से युक्त हुआ। उस समय से वह ब्राह्मण हर महीने सत्यनारायण भगवान का व्रत करने लगा, जिससे वह सभी पापों से छूटकर मरने पर मोक्ष को प्राप्त हुआ। आगे जो पृथ्वी पर सत्यनारायण का व्रत करेगा वह मनुष्य भी सभी दुखों से छूट जाएगा। इस तरह नारद जी ने नारायण का कहा हुआ यह व्रत मैंने तुमसे कहा। हे विप्रो, मैं अब और क्या कहूँ। ऋषि बोले, हे मुनीश्वर, संसार में उस ब्राह्मण से सुनकर किस किस ने इस व्रत को किया, हम वह भी सुनना चाहते हैं, हमारे मन में बड़ी श्रद्धा है। सूत जी बोले कि हे मुनियों, जिस जिसने इस व्रत को किया वह सब सुनो। एक समय एक ब्राह्मण धन और ऐश्वर्य के अनुसार बंधु बांधवों के साथ व्रत करने को तैयार हुआ। उसी समय एक लकड़ी बेचने वाला बूढ़ा आदमी आया। बाहर लकड़ियों को रख कर ब्राह्मण के मकान में गया। प्यास से दुखी लकड़हारा उनको व्रत करते देखकर ब्राह्मण को नमस्कार करके कहने लगा कि आप यह सब क्या कर रहे हैं, इसके करने से क्या फल मिलता है, कृपा करके मुझसे कहो। ब्राह्मण ने कहा, सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला यह सत्यनारायण भगवान का व्रत है, इसकी ही कृपा से मेरे यहाँ धन दाने की वृद्धि हुई है। ब्राह्मण से व्रत के बारे में जानकर बूढ़ा लकड़हारा बहुत प्रसन्न हुआ। चरणामृत ले प्रसाद खाकर वह अपने घर को आ गया। लकड़हारे ने मन में निश्चय किया कि आज गांव में लकड़ी बेचने से जो धन मिलेगा उसी से सत्यनारायण देव का उत्तम व्रत करूंगा। यह मन में विचार कर वह बूढ़ा आदमी लकड़ियां अपने सिर पर रख कर उस नगर में गया जहां धनवान लोग रहते थे। उस रोज वहां उसे उन लकड़ियों का दाम पहले दिनों से भी चौगुना मिला। तब वह बूढ़ा लकड़हारा दाम ले अति प्रसन्न हो पक्के केले की फली, शक्कर, घी, दूध, दही, गेहूं का चूर्ण इत्यादि सत्यनारायण भगवान के व्रत की सभी सामग्रियों को लेकर अपने घर आया। फिर उसने अपने बंधु बांधवों को बुलाकर विधि विधान से सत्यनारायण भगवान का पूजन किया, व्रत किया, कथा सुनी। उस व्रत के प्रभाव से वह बूढ़ा लकड़हारा धन, पुत्र आदि से युक्त होकर इस संसार के समस्त सुखों को भोग कर बैकुंठ को चला गया। तीसरा अध्याय। बोलिए सत्यनारायण भगवान की जय। सूत जी बोले, हे श्रेष्ठ मुनियों, अब आगे की कथा कहता हूँ, तुम ध्यान से सुनो। पहले समय में उल्कामुख नाम का एक राजा था। वह सत्यवक्ता और जितेंद्रिय था।
प्रतिदिन देव स्थानों पर जाता, गरीबों को धन देकर उनके कष्ट दूर किया करता था। उसकी पत्नी कमल के समान मुख वाली सती साध्वी थी। भद्रशीला नदी के तट पर उन दोनों ने श्री सत्यनारायण भगवान का व्रत किया। उस समय एक साधु वैश्य वहां आया। उनके पास व्यापार के लिए बहुत सा धन था। वह नाव को किनारे पर ठहराकर राजा के पास गया। राजा को व्रत करते देखकर विनय भाव के साथ पूछने लगा कि हे महाराज, भक्तियुक्त चित्त से आप ये क्या कर रहे हैं? मेरी सुनने की इच्छा है, कृपा करके मुझे बताइए। तब राजा ने कहा कि हे साधु, अपने बंधु बांधवों के साथ पुत्र की प्राप्ति के लिए महाशक्तिवान श्री सत्यनारायण भगवान का व्रत और पूजन किया जा रहा है। राजा के वचन सुनकर साधु ने कहा कि हे महाराज, मुझसे इस व्रत का पूरा विधान बताइए, मैं भी आपके कथनानुसार इस व्रत को करूंगा। मेरे भी कोई संतान नहीं है, मुझे पूर्ण विश्वास है कि इस व्रत को करने से मुझे भी संतान सुख की प्राप्ति जरूर होगी। राजा से व्रत का पूरा विधान जानकर व्यापार से निवृत्त होकर आनंद के साथ साधु अपने घर गया। साधु ने अपनी स्त्री से संतान देने वाले व्रत का समाचार सुनाया और कहा कि जब मेरे संतान होगी तब मैं इस व्रत को करूंगा। साधु ने ऐसे वचन अपनी स्त्री लीलावती से कहे। एक दिन उसकी स्त्री लीलावती पति के साथ आनंदित हो सांसारिक धर्म में प्रवृत्त होकर सत्यनारायण भगवान की कृपा से गर्भवती हो गई। दसवें महीने में उसे एक सुंदर कन्या का जन्म हुआ। दिनों दिन वह कन्या इस तरह बढ़ने लगी जैसे शुक्ल पक्ष का चंद्रमा बढ़ता है। कन्या का नाम कलावती रखा गया। तब लीलावती ने मीठे शब्दों में अपने पति से कहा कि हे स्वामी, आपने जो संकल्प लिया था कि जब मेरे संतान होगी तब मैं इस व्रत को करूंगा, अब आप उस व्रत को करिए। साधु बोला, हे प्रिय, मैं इसके विवाह पर करूंगा। इस प्रकार अपनी पत्नी को आश्वासन देकर वह नगर को चला गया। इधर कलावती पितृगृह में वृद्धि को प्राप्त हो गई। एक दिन जब साधु ने नगर में सखियों के साथ अपनी पुत्री को देखा तो वह सोचने लगा कि मेरी पुत्री तो विवाह लायक हो गई है, मुझे इसके विवाह की तैयारी करनी चाहिए। तब उसने एक दूत बुला करके कहा कि मेरी पुत्री के लिए कोई सुयोग्य वर देख करके लाओ। साधु की आज्ञा पाकर दूत कंचन नगर पहुंचा। वहां पर बड़ी खोज और देखभाल करके साधु की लड़की के लिए सुयोग्य वणिक पुत्र को ले आया। उस लड़के को देखकर साधु ने बंधु बांधवों सहित प्रसन्नचित्त अपनी पुत्री का विवाह उसके साथ धूमधाम से कर दिया। जब उसकी पुत्री विवाह होकर जाने लगी तो साधु रोने लगा और उसने अपने समधी से कहा कि आपके तो और भी पुत्र और पुत्रियां हैं, लेकिन मेरे तो इकलौती संतान है। कृपया करके आप अपने पुत्र को मेरे घर पर घर जमाई बनकर रहने की इजाजत दे दीजिए। तब उसके समधी और समधन ने उसके मन की पीड़ा को जान लिया और उन्होंने अपने पुत्र को उनका घर जमाई बनने के लिए स्वीकार कर लिया। इधर उसका पुत्र घर जमाई बनकर रहने लगा, किंतु दुर्भाग्य से विवाह के बाद भी साधु सत्यनारायण भगवान का व्रत करना भूल गया। इससे भगवान क्रोधित हो गए और उसे शाप दिया कि तुझे दारुण दुख प्राप्त होगा। अपने कार्य में कुशल साधु बनिया अपने जवाई सहित समुद्र स्थित रतनपुर नगर में गया। वहां दोनों ससुर जमाई चंद्रकेतु राजा के उस नगर में व्यापार करने लगे। एक रोज भगवान सत्यनारायण की माया से प्रेरित कोई चोर राजा का धन चुराकर भाग रहा था, किंतु राजा के दूतों को पीछे से आता हुआ देखकर चोर ने घबराकर राजा के धन को वहीं चुपचाप रख दिया जहां वे दोनों ससुर जमाई ठहरे हुए थे। जब दूतों ने साधु वेश्य के पास राजा के धन को रखा देखा तो वे उसे चोर समझकर पकड़कर ले गए और ले जाकर राजा से कहा कि महाराज, हम ये दो चोर पकड़ कर के लाए हैं, इन्हीं के पास आपका धन रखा हुआ था। राजा की आज्ञा से उनको कठोर कारावास में डाल दिया गया। उनका सारा धन भी उनसे छीन लिया। सत्यनारायण भगवान के शाप से उसकी पत्नी भी घर पर बहुत दुखी हुई। घर पर जो धन रखा था चोर चुरा करके ले गए। शारीरिक और मानसिक पीड़ा, भूख प्यास से दुखी हो अन्न की चिंता में एक दिन कलावती एक ब्राह्मण के घर गई। वहां उसने सत्यनारायण भगवान का व्रत होते हुए देखा। फिर उसने वहां कथा सुनी, प्रसाद ग्रहण कर रात्रि को वह अपने घर वापस आई। माता ने अपनी बेटी से कहा कि हे पुत्री, तू अब तक कहाँ रही, तेरे मन में क्या है? कलावती बोली कि हे माता, आज मैंने एक ब्राह्मण के घर में श्री सत्यनारायण भगवान की कथा होते देखी तो मैं वहां कथा सुनने के लिए बैठ गई। मैं प्रसाद लेकर आई हूँ। कन्या के वचन सुनकर लीलावती भी भगवान के पूजन की तैयारी करने लगी। लीलावती ने परिवार और बंधुओं को बुलाकर सत्यनारायण भगवान का पूजन किया और व्रत किया और भगवान से प्रार्थना करने लगी कि हे प्रभु, मेरे पति और दामाद शीघ्र घर आ जावें और मेरे पति ने जो गलती करी है उसके लिए मैं आपसे क्षमा चाहती हूँ। जैसे ही मेरे पति घर आएंगे मैं उनसे पूर्णिमा का व्रत करवाऊंगी। सत्यनारायण भगवान इस व्रत से संतुष्ट हो गए और एक दिन राजा चंद्रकेतु को स्वप्न में दर्शन देकर कहा कि हे राजन, दोनों वेश्यों को प्रातः ही छोड़ दो, उनसे जो तुमने धन लिया है वह भी उन्हें दे दो, नहीं तो मैं तेरा धन, राज्य, पुत्र सब नष्ट कर दूंगा। वे दोनों चोर नहीं हैं, वे मेरी पूजा से विमुख हुए थे, इसी से वे मेरे शाप से दुख उठा रहे हैं। राजा से ऐसे वचन कहकर भगवान अंतर्ध्यान हो गए। प्रातः काल राजा चंद्रकेतु ने सभा में अपना स्वप्न सुनाया। फिर दोनों वणिक पुत्रों को केस से मुक्त करके सभा में बुलाया। दोनों ने आते ही राजा को नमस्कार किया। राजा मीठे वचनों से बोले, हे महानुभाव, भावी वश ऐसा कठिन दुख तुम्हें प्राप्त हुआ है, अब तुम्हें कोई भय नहीं है। ऐसा कहकर राजा ने उनको नए नए वस्त्र आभूषण पहनाए। उनका जितना धन लिया था उससे दुगना धन देकर उन्हें आदर सहित विदा कर दिया। दोनों वेश्या अपने घर की ओर चल दिए। चौथा अध्याय। बोलिए श्री सत्यनारायण भगवान की जय। सूत जी बोले, वेश्य ने मंगलाचार करके यात्रा आरंभ करी, अपने नगर को चला। थोड़ी दूर आगे जाने पर दंडी वेशधारी सत्यनारायण भगवान ने उससे पूछा कि हे साधु, तेरी नाव में क्या है?
अभिमानिक वणिक हंसता हुआ बोला कि हे दंडी, आप ऐसा क्यों पूछते हैं? क्या धन लेने की इच्छा है? मेरी नाव में तो बैल पत्ते भरे हुए हैं। वैश्य का कठोर वचन सुनकर भगवान ने कहा, तुम्हारा वचन सत्य हो। दंडी ऐसा कहकर वहां से थोड़ी दूर जाकर समुद्र के किनारे एक पेड़ के नीचे बैठ गए। दंडी के जाने के बाद वैश्य ने नित्य क्रिया करी और नाव को ऊंची ऊंची देखकर अचंभा किया। नाव में आकर देखा तो नाव में बैल पत्ते भरे हुए थे। यह देखकर साधु मूर्छित होकर जमीन पर गिर पड़ा। थोड़ी देर के बाद जब मूर्छा खुली तो दामाद अपने ससुर से बोला कि पिताजी, आप शोक न करें, यह दंडी का शाप है, अतः हमें उनकी शरण में चलना चाहिए, तभी हमारी मनोकामना पूरी होगी। दामाद के वचन सुनकर साधु दंडी के पास गया और दुखी भाव से नमस्कार करके बोला कि मैंने आपसे जो असत्य वचन कहे उसके लिए क्षमा करो। ऐसा कहकर वह रोने लगा। तब दंडी भगवान बोले, हे वणिक पुत्र, मेरी आज्ञा से तुझे बार बार दुख प्राप्त हुआ है, तू मेरी पूजा और व्रत से विमुख हुआ है। साधु बोला, हे ईश्वर, आपकी माया से मोहित ब्रह्मा आदि भी आपके रूप को नहीं जानते, तब मैं अज्ञानी कैसे जान सकता हूँ? आप प्रसन्न होइए, मैं सामर्थ्य के अनुसार आपकी पूजा करूंगा। मेरी रक्षा करो और पहले के समान नौका में धन भर दो। उसके भक्ति युक्त वचन सुनकर भगवान प्रसन्न हो गए और इच्छा अनुसार वरदान देकर अंतर्ध्यान हो गए। तब उन्होंने नाव पर आकर देखा, नाव धन से परिपूर्ण थी। फिर उन्होंने वहीं पर सत्यनारायण भगवान का पूजन किया, व्रत किया। उसके बाद वे अपने साथियों के साथ नगर की ओर चल दिए। जब वे अपने नगर के निकट पहुंचे तो साधु ने दूत को घर पर भेजा। दूत ने साधु के घर जाकर उसकी स्त्री को नमस्कार किया और कहा कि साधु अपने दामाद सहित नगर के समीप आ गए हैं। ऐसा वचन सुनकर साधु की स्त्री ने बड़े हर्ष के साथ सत्यदेव भगवान का पूजन किया, प्रसाद खाया और अपनी बेटी से बोली कि बेटी, मैं अपने पति के दर्शन को जाती हूँ, तू भी कार्य पूरा करके शीघ्र आ जाना। माता के वचन सुनकर कलावती प्रसाद छोड़कर पति के पास पहुंच गई। प्रसाद की अवज्ञा के कारण सत्यदेव भगवान रुष्ट हो गए और उसके पति को नाव सहित पानी में डुबो दिया। कलावती अपने पति को न देखकर रोती हुई जमीन पर गिर गई। इस तरह नौका को डूबा हुआ और कन्या को रोता देखकर साधु दुखित होकर बोला कि हे प्रभु, मुझसे या मेरे परिवार से जो भूल हुई है उसे क्षमा करो। उसके दीनहीन वचन सुनकर सत्यदेव भगवान प्रसन्न हो गए और आकाशवाणी हुई कि हे साधु, तेरी कन्या मेरे प्रसाद को छोड़कर आई है, इसीलिए इसका पति अदृश्य हुआ है। यदि यह घर जाकर प्रसाद खाकर लौटे तो इसे पति अवश्य मिलेगा। ऐसी आकाशवाणी सुनकर कलावती ने घर पहुंचकर प्रसाद खाया, फिर आकर पति के दर्शन किए। उसके बाद साधु ने बंधु बांधवों सहित सत्यदेव भगवान का विधि पूर्वक पूजन किया, कथा सुनी और व्रत किया। इस तरह वह हर पूर्णिमा को सत्यनारायण भगवान का पूजन और व्रत करने लगा और वह इस लोक के सुख भोग कर मरने के बाद स्वर्गलोक को प्राप्त हुआ। पांचवा अध्याय। बोलिए श्री सत्यनारायण भगवान की जय। सूत जी बोले, हे ऋषियों, एक कथा और कहता हूँ। प्रजा पालन में लीन तुंधज नाम का एक राजा था। उसने भी भगवान का प्रसाद त्याग कर बहुत दुख पाया।
एक समय वन में जाकर वन्य पशुओं को मारकर बड़ के पेड़ के नीचे आकर बैठ गया। वहां उसने ग्वालों को भक्ति भाव से बांधुओं सहित सत्यनारायण का पूजन करते हुए देखा। राजा अभिमानवश न तो वहां गया और न ही नमस्कार किया। जब ग्वालों ने भगवान का प्रसाद उसके सामने रखा तो उसने प्रसाद को त्याग दिया और अपनी सुंदर नगरी को चला गया। जब वह अपने नगर में पहुंचा तो वहां उसने सब कुछ नष्ट पाया तो वह समझ गया कि यह सब भगवान ने किया है। तब वह विश्वास करके पुनः ग्वालों के समीप आया और अपनी गलती की ग्वालों से माफी मांगने लगा। फिर उसने ग्वालों के साथ बैठकर श्री सत्यनारायण भगवान की कथा करी, आरती करी, पूजन किया और प्रसाद खाया और पुनः अपनी नगरी में आया तो अब की बार सब कुछ पहले जैसा ही उसे मिला। उसके बाद वह भी हर पूर्णिमा को सत्यनारायण भगवान का व्रत करने लगा और वह इस जीवन का सुख भोग कर मरने के बाद स्वर्गलोक को प्राप्त हुआ। जो मनुष्य इस परम दुर्लभ व्रत को करता है, भगवान की कृपा से उसे धन धान्य की प्राप्ति होती है, निर्धन धनी हो जाता है, बंदी बंधन से मुक्त होकर निर्भय हो जाता है, संतानहीनों को संतान की प्राप्ति होती है, सभी मनुष्यों के सभी मनोरथ पूर्ण होते हैं और अंत में वैकुंठ लोक की प्राप्ति होती है। जिन्होंने पहले समय में इस व्रत को किया, अब मैं दूसरे जन्म की कथा कहता हूँ। वृद्ध शतानंद ब्राह्मण ने सुदामा का जन्म लेकर मोक्ष को पाया। उल्कामुख नाम का राजा दशरथ होकर बैकुंठ को चला गया। साधु नाम के वेश्य ने मोरध्वज बनकर अपने पुत्र को आरे से चीर कर मोक्ष को प्राप्त किया। महाराज तुंगध्वज ने शंभु भोग कर भगवान भक्ति में युक्त कर्म कर मोक्ष को प्राप्त किया। बोलिए श्री सत्यनारायण भगवान की जय। आइए अब हम श्री सत्यनारायण भगवान की आरती को सुनते हैं। जय लक्ष्मी रमणा स्वामी, जय लक्ष्मी रमणा, सत्यनारायण स्वामी जन पातक हरणा। जय लक्ष्मी रमणा, रतन जड़ित सिंहासन अद्भुत छवि राजे स्वामी, अद्भुत छवि राजे। नारद करत निरंतर घंटा ध्वनि बाजे। जय लक्ष्मी रमणा, प्रकट भये कलिकारण द्विज को दर्श दियो स्वामी, द्विज को दर्श दियो। बूढ़ो ब्राह्मण बन कर कंचन महल कियो। ओम जय लक्ष्मी रमणा, दुर्बल बील कराल जिन पर कृपा करी स्वामी, जिन पर कृपा करी। चंद्रचूड़ एक राजा तिनकी विपति हरि। ओम जय लक्ष्मी रमणा, वेश्य मनोरथ पायो श्रद्धा तज दीनी स्वामी, श्रद्धा तज दीनी। सो फल भोग्यो प्रभु जी फिर स्तुति कीनी। ओम जय लक्ष्मी रमणा, भाव भक्ति के कारण जिन जिन रूप धर्यो, स्वामी जिन जिन रूप धर्यो, श्रद्धा धारण कीनी तिन को काज सर्यो। ओम जय लक्ष्मी रमणा। ग्वाल बाल संग राजा वन में भक्ति करी, स्वामी वन में भक्ति करी, मन वांछित फल दीना दीन दयाल हरि। ओम जय लक्ष्मी रमणा। चढ़त प्रसाद सवायो कदली फल मेवा, स्वामी कदली फल मेवा, धूप दीप तुलसी से राजी सत्यदेवा। ओम जय लक्ष्मी रमणा। सत्यनारायण जी की आरती जो कोई नर गावे, स्वामी जो कोई नर गावे, कहत शिवानंद स्वामी मन वांछित फल पावे। ओम जय लक्ष्मी रमणा। जय हो श्री सत्यनारायण भगवान की जय। धन्यवाद।